हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। ये कितनी अजीब बात है कि एक ब्रिज बनते बनते टूट जाता है, जिस ब्रिज को बनाने में लगभग कुछ 12 करोड़ रुपए के आसपास खर्च होते हैं और ये पैसे आपके हमारे जैसे टैक्स पेयर्स की जेब से निकलते हैं। कुछ इसी तरीके से आपके हमारे पैसे का इस्तेमाल किया जाता है। और बात ये सिर्फ बिहार की नहीं है, बल्कि भारत के अन्य सभी राज्यों में मोर और लेस सिचुएशन कुछ इसी तरीके से है। क्योंकि अभी रिसेंटली लोकसभा चुनाव खत्म हुआ और 4 जून को उसके रिजल्ट आते हैं, लेकिन इस पूरे वोटिंग प्रोसेस में अगर आप देखेंगे तो जो एक रियल मुद्दा था या जिस पे बात करना चाहिए था उस पे ना तो कभी सरकार बात करते थे, ना तो कभी उस पे जो कॉमन वोटर्स है वो कभी उस पे खुल के बात करते थे। कहीं ना कहीं जो डोमिनेटिंग फैक्टर है भारत में आज भी वोट देने का, वो कहीं ना कहीं धर्म और जाति के नाम पे ही वोट डाला जाता है। यही सबसे बड़ा वजह है कि क्यों भारत आज भी इतना पोटेंशियल होने के बावजूद कहीं पे रोड नहीं है, कहीं पे स्कूल नहीं है, यूनिवर्सिटीज नहीं है। तो इसके कारण सारे अच्छाई रहने के बावजूद हम उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाते हैं जिस तरीके से हमें परफॉर्म करना चाहिए था। और उसके बाद बीते कुछ सालों में हम लोगों में एक टेंडेंसी काफ़ी बढ़ गया है जहां पे हम अपने आप को हर बात में पाकिस्तान के साथ कंपेयर करते हैं और पाकिस्तान का जो ख़राब इकोनॉमिक सिचुएशन है उसको देख के हम मन ही मन मुस्कुराते हैं। लेकिन बहुत कम ऐसा बार होता है जब हम अपने आप को चाइना के साथ कंपेयर करते हैं और हम ये देखते हैं कि क्यों चाइना आज यूएस को टक्कर देता है और किस तरीके से चाइना आज के डेट में ग्लोबल सुपर पावर बन गया है। सबसे अजीब बात है वो ये है कि अकाउंटेबिलिटी किसकी बनेगी ये कभी समझ में नहीं आता है एक आम जनता को। और इसी बीच जब भी हमारे सामने कुछ भी इस टाइप का न्यूज़ आता है तो दो चार दिन मीडिया में रहने के बाद वो न्यूज़ ऑटोमेटिकली खत्म हो जाता है या किसी दूसरे न्यूज़ के साथ उसे रिप्लेस कर दिया जाता है। इसी बीच कभी हमें ये समझ में नहीं आता है कि अगर कोई भी दुर्घटना इस तरीके से घटा है तो उसके पीछे रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी बनती है। आज जो पॉलिटिकल पार्टी सरकार में है, जब वो ऑपोजिशन में होते हैं तब वो खूब शोर शराबा करते हैं। इसी बीच भारत में अगर कहीं पे भी रोड कंस्ट्रक्शन या ब्रिज कंस्ट्रक्शन की बात की जाती है तो हमारे दिमाग में सिर्फ एक ही नाम आता है, वो आता है नितिन गडकरी का। कहीं पे भी अगर रोड बन रहा हो या ब्रिजेस बन रहा हो तो हमें यही लगता है कि उस प्रोजेक्ट के पीछे नितिन गडकरी सर का या उनके मिनिस्ट्री का इन्वॉल्वमेंट है। लेकिन जैसे ही ये ब्रिज गिरने की खबर हो आती है वैसे ही Nitin Gadkari social media platform X पर ट्वीट करते हैं और कहते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट था वो कंप्लीट तरीके से हैंडल किया जा रहा था गवर्नमेंट ऑफ बिहार के द्वारा, ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। हालांकि भले यहाँ पे नितिन गडकरी या उनके मिनिस्ट्री का यहाँ पे कोई रोल नहीं बनता है, लेकिन फिर भी जिस तरीके से बिहार के रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा सारे रूल्स को सरपास करके टेंडर्स दिए जाते हैं, कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा कंसर्न है और जो कॉमन सिविलियंस है उनको इन सब बातों पे ध्यान देना चाहिए। और कहीं ना कहीं जो हमारा वोटिंग का पैटर्न है या जो हमारा सोच है वोट डालने के पहले, उसे जब तक हम नहीं बदलेंगे तब तक हम भूल जाएं कि भारत एक ग्लोबल सुपर पावर बन सकता है। वहीं अगर बात किया जाए बिहार का, तो बीते कुछ सालों में इस टाइप का घटना काफी हुआ है जहां पे बनता हुआ ब्रिज टूट जाता है और कुछ दिनों के बाद ही वो न्यूज किसी दूसरे न्यूज के साथ रिप्लेस हो जाता है। अगर हम इसी स्पेसिफिकली ब्रिज की बात करें तो 2020 में भी ये ब्रिज टूट गया था, जिसके कारण 12 लोग कुछ नदी में गिर गए थे। इस टाइप का न्यूज़ बिहार से आना काफ़ी कॉमन हो गया है, जहां पे बहुत बड़ा रेलवे ट्रैक को चोर रात में काट के लेके चले जाते हैं या मोबाइल टावर की चोरी हो गई। और इसी बीच बीते रोज यानी कि 18 जून को ये ब्रिज गिरता है और 19 जून को प्राइम मिनिस्टर मोदी बिहार में होते हैं, जहां पे वो नालंदा यूनिवर्सिटी का इनॉग्रेशन करते हैं, जहां पे इनॉग्रेशन स्पीच में वो ये कहते हैं कि वो चाहते हैं कि भारत को नॉलेज का ग्लोबल हब बनाया जाए एजुकेशन में। लेकिन ये ब्रिज क्यों गिरा और उसके पीछे कौन अकाउंटेबल है, इसके बारे में कहीं से कुछ भी नहीं कहा गया। वहीं पे अगर बात किया जाए भारत के यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस के बारे में, तो ये बात किसी से छुपी हुई नहीं है कि भारत के जो यूनिवर्सिटीज़ है या जो कॉलेज का हाल है वो काफ़ी ख़राब है और इनफैक्ट जो ग्लोबल रैंकिंग है हम उससे भी मैच नहीं करते हैं। इसके पीछे का वजह है कि जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत ही लिमिटेड अमाउंट खर्च करते हैं अपने जीडीपी का एजुकेशन में, ये सबसे बड़ा कंसर्न है कि क्यों भारत के पास पोटेंशियल होते हुए भी हम उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाते जिस तरीके से हमें परफॉर्म करना चाहिए था। जहाँ पे एक डेटा के हिसाब से भारत के जो बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे स्टूडेंट और प्रोफेसर के बीच में या फैकल्टी के बीच में जो रेशियो है वो ट्वेंटी इस टू वन का है। वहीं अगर बात किया जाए और भी फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ का तो वहाँ पे टेन इस टू वन का रेशियो है। तो कहने का मतलब है कि अगर कोई भी देश अपने एजुकेशन पे बढ़ चढ़कर खर्च नहीं करेगा तब तक वो देश कभी भी ग्लोबल सुपर पावर नहीं बन सकता है। और ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इन सब चीज़ों के बारे में मालूम नहीं है, समय दर समय उनको रिपोर्ट्स मिलते रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उन सारे रिपोर्ट्स को इग्नोर करते रहते हैं, जिसके कारण जो क्वालिटी एजुकेशन है वो कभी भी मिल नहीं पाता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.